नहीं पाचान रही हो वो बड़ी महरानी है बड़ी महरानी हाँ पागल हो गए है क्या पागल तो आज मैं नहीं हुआ हो प्रंतु आज हो जाओंगा अच्छा जब तक तुम ध्यान से देखो वो कौन है और यादि तुम नहीं पाचान पाती हो तो और करेव जाकर पाचान कर ऑख चिसको मैंने बनबास दिया था वहीं बरिडिदी है अड़ी बड़ी दिदी है अड़ी बेटा उत्तम में तिरी मां हूँ दिखाई नहीं दिता है पागल हो गिया है क्या अगरा आज तुम्हारा पुत्र पहचांद्ने सिनकार हो रही है और तुम अभी गले लगाने के चाहती हो यह लड़का कौन है स्वामी ची वो लड़का मेरा पुत्र है कैसे आपका पुत्र हो गया याद करो उस दिन की जिस दिन मैं तुमारे साथ आंच अलकुवर मनाने वाली थे उस दिन मैंने तुमारे साथ शूत बोलकर यहां से सिकार खेलने के लिगा था प्रंतु सि कार खेलने में पानी प्यास की मारे में बहुस हो गया था महरानी और यह तो मेरा अहुभाग था जो कि उस जंगल में बड़ी महरानी रहती थी और उस जंगल में बड़ी महरानी आकर मुझे पानी पिला कर होस में लाया और फिर भी इसने वचन देगरा था इसने अपने सब्सक्राव होने के लिए चैनल था मैंने रात भर इसके जूपड़ी में राम किया और उसी राद का ये बालक है कि चलिए कोई घर कोई बात नहीं है आप गईते जंगल सिकार खेलने के लिए किसी सी प्रेम जोरने के लिए महराणी मैं प्रेम भी जोरा तो अपने साथ में और तुम इस अच्छी खासी घर को तबा करके रख दिया रहा रामजादी कहीं कि पाऊ रखने से पालो रहा रामजादी तुम मेरे घर को तबा कर दिया रहा स्वामजी मुझे माम कर दीजिये मैं से गल्ती कहीं करूंगी क्या हो इसको मत मारिए क्या हो ए सब थोड़ा केता है मार दीजिए लेकने पकड़का पुर्वक्ति के सांब बस आप भेजी दो भेजी दो प्रंत महरानी जी स्वामी जी आइसा एकर क्यों किया मुझे भूख लगी है एक रोटी का महापे आधा मिलीगा तो क्या किसी बेगती का पेट भड़ेगा इसलिए मैंने ऐसा किया अच्छा यदि प्रेम बना रहे तो आधी रोटी से भी भूख मिट सकता है प्रंतो तुम्ह तो यह एक रोटी का भूख लगी है यह को कहें का चलने का अकल नहीं है प्रंतो आज मैं तुम्हें फांसी का सजा सुनाता हूं इससे सभा की रीच बेटा उत्तम शल्लगाह रमजादी को फांसी को फांसी है यह को कहींगा कि बताओ मारानी परंतो महरानी बता तो में सहरमजादी को क्यों बहुआ है इनने छोडिजे यह क्यों है कि यह मेरी छोटी बाहन है इसे मत माड़िए बताओ महरानी तुमारे हीड़े किस मिट्टी के बनी ही है तुमारे हर्दी में यभी भी छोटी महरानी के लिए प्रेम जगा हुआ है जोनिवा आउर मैं इसे माप तो कर दूँगा पर इसे नौकरानी बनकर रहना होगा इस महल म ठीक है स्वामी जी आज दिन से में इस हवेली में दासी बन के रहूँगी हवेली का जितने भी काम होंगे शारे में काम करूँगी ठीक है हाँ तो मानभाव यही था भाक्त द्रोप और्प सवतेली मा की कहाने आपने अभिने का अंतिम सिंदिखे पूरे परिवार मिल चुके है यह नाटक इस जगह से संपन होता है जो भी तुरूटी हुए होंगे आप लोग हम सब कलाकार को अबोध बालक समझ कर माप करेंगे आए इस जगह से हमारा नाटक संपन होता है आप लोग अपने अपने घर को जा सकते गोबर धन की रिधारी जी शुदेले लो हमारी जय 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 सिरी खृष्ण बुणारी गोबर धन की रिधारी जय जय सिरी खृष्ण बुणारी जे लो हमारी जय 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 भारत धन्नवाद रिकाटर आज तुने इस तंसार में अपने सच्चाई को सावित करके अपने पूत्र को होसला को बुलंद कर दिया वो इसे मुझे विश्वास नहीं था फिर आज मुझे गर्व है इस तंसार में हमें पिता स्री मिल गया माता पिता की चर्णों में चारू धाम है इनकी चर्ण सूने से जो तीरत करने से उसे फल मिलता है वो माता पिता की चर्ण छूने से मिलता है आये गुरतो हो रहा आलग या पिता जी मैं धन्न हो गया पिता जी आपके दर्शन पाने के लिए मैंने संसार में कितना भगती किया पेते हारे यह उच्छा आरे निया यह पीता जी देबा पीता जी आई आपके देबा जी आई हां मियों नारे हां सरबार तू लारा हां काया हो ही तो हां का नारे चान सा हमाना जीति रह बीटा मैं धन्य हो गया पिता सिरे इने दिनों का तु मैं इंतिजार कर रहा था कब मेरे जीवन में वो खुशी आएंगे जो मात पिता का दर्शन पा करके मैं सारे कस्ट को भोल जाओंगा हे प्रण्त बीटा अ प्रण्त तु क्या पीदा शिरे तुम्हे तो खुशी आज चुका ही पर मुझे ओ दिन का याद है जिस दिन तुम मुझे आ कर बैठा था तो सरंजादी ने मेरे गोच से तुम्हें जमीन पर उचाल कर फेग दिया था उस दिन तुम अपने यांखो से यांसु रही बल के खोन का यांसु रोया था बीटा मैं आशो आशों का गिन गिन कर बदला नहीं लिया तुमेरा नाम है राजा उतार पात सिंध नहीं नहीं पिता जी पीते हुए कल को भूल जाए कैसे भूल जाओ वो मेरे भाग में लिखा था मेरे भाग में दुख लिखा था तो सुक कहां से प्राप्त होता पिता श्री प्रंटो बेटा आपके चरन धूल से हमारे सारे कश्ट दूर होगे पिता श्री नहीं हमें कुछ नहीं चाहिए केवल मात और पिता का अशिरवाद चाहिए अशिरवाद तो मैंने तुम्हीं दे दिया प्रंतों जब तक में उस हरमजादी से बदला नहीं चुकाओंगा तक तक मैं सांती से नहीं बैट सकता हूँ पिता जी काली नागिर को राज दर्वार में बोलाया जाए पिता जी हाँ बेटा उत्तम आईशा ही होगा रह शनी दर आओ ये वाता इस वक्त महाराणी का है महाराणी महाराणी जी तीनेवजे फोर का बातरूम में घुसी है अच्छा अब तक नहीं लिकली है बातरूम में एक है या गाए है उन की चा जाब किसके फास है ओिजिरा घाले तो बेटा जा एस वक्त तों उसी वातरूम के पास और महाराणी को कहना काई अपने सभा में तुभी भुलाया है नाय था हूँ जितना पायता हूँ उतना है सरो हम यह है के सुनना हो अदूरिगा सरो के सातीमा अदेखा बड़ता सूरत दिया के महिया यह जुदू समाना के माय है के सुनना हो अदूरिगा सातीमा अदेखा बड़ता सुरत दिया के महिया यह जुदू समाना के आ देखा बैसा कतिया मैया आजू दूसमान के करनाम सवामिजी क्या बात है यह जो सभा लगी हुई है शिर्फ तुम्हें देखने के लिए च्या बात है जो कि सभा लगी है आइसे कोई अपने दरवार में वेग्टी पहुची हुए है अच्या उसी तुमें पहचान करना होगा ठीक है अभी मैं पहचान कर लेती हूँ करो महरानी यह सब को तो मैं पहचानती हूँ यह मंत्री जी है यह उत्तम है हाँ ये उत्ताम का दोस्त है लेकिन वो औरत को नहीं पाचानती हूँ नहीं पाचानती हो जी नहीं स्वामी ची महरानी जिसे तुम नहीं पाचान रही हो वो हलो आये आप है सिरी महंदर मंडल जी